इस वीडियो में गाइज हम लोग बात करने वाले हैं Realme GT 6T smartphone के बारे में और इसके Realme UI 6.0 based on Android 15 के बीटा अपडेट के बारे में। अब ये जो अपडेट है उसको आने में ज़्यादा टाइम नहीं है, काफ़ी जल्दी इंडिया में ये जो अपडेट है वो आने वाला है। तो अपडेट है वो आपको कौन सी डेट को मिलेगा, कौन से मंथ के अंदर इस अपडेट को यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा और कौन कौन से स्पेशल फीचर है ना वो यहाँ पर इस अपडेट के अंदर ऐड किए जाएंगे। सो वीडियो को आप लोग एंड तक वॉच करते रहिए। वीडियो आपको ये पसंद आती है तो आप लोग वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जैसे ये अपडेट इंडिया में रिलीज होगा तो वीडियो आपको सबसे पहले हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएगी। ये जो Realme UI 6 का अपडेट होगा जब भी आएगा उससे पहले आपको एक बीटा फॉर्म मिलेगा और अगर आप लोग उस बीटा फॉर्म को फिल करते हो ना तभी आपके स्मार्टफोन के लिए Realme UI 6 का जो अपडेट है ना वो यहाँ पर Realme की तरफ से रोल आउट किया जाएगा। अदरवाइज आपके फोन के अंदर अपडेट है वो यहाँ पर शो ही नहीं होगा। तो ये जो बीटा फॉर्म है वो एक्सपेक्टेड है वो आपको आने वाले दो वीक्स के अंदर कभी भी मिल सकता है। हाँ गाइस, 15 नवंबर से पहले पहले आपको ये वाला फोरम है वो कभी भी मिल सकता है Realme GT 6T smartphone के लिए। और Realme ने ये जो चीज है ना वो ऑफिशियली कंफर्म भी की है कि इंडिया में सबसे पहले आपको अपडेट Realme GT 6 और Realme GT 6T इन दो स्मार्टफोन है उन्हीं के लिए यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो ये जो बीटा फोरम है वो जब भी आएगा उसकी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ में शेयर कर दूंगा Realme के TELEGRAM चैनल के अंदर, क्योंकि वीडियो बनाने में टाइम लगता है लेकिन पोस्टर है वो आपको सबसे पहले यहाँ पे मिल जाएगा। तो इंस्टेंट न्यूज के लिए इसको यहाँ पर ज्वाइन कर लेना। बाकी मैं आप लोगों से बात करूं अपडेट है वो यहाँ पर कब तक रोल आउट किया जाएगा, तो एक्सपेक्टेड है इसी नवंबर मंथ के अंदर Realme की तरफ से यहाँ पर Realme UI 6 का जो अपडेट है ना वो यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा, जो कि बीटा अपडेट होने वाला है और ऑफिशियल अपडेट है वो आपको कुछ समय के बाद में देखने को मिलेगा। तो बीटा अपडेट है वो गाइज आपको 25 नवंबर के अप्रोक्स कभी भी यहाँ पर देखने को मिल सकता है। आप लोग ये समझ लीजिए, अगर एक बार बीटा फोरम आ जाता है ना तो उसके एक वीक के अंदर आपको कभी भी बीटा अपडेट है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बात करें हम लोग ऑफिशियल अपडेट के बारे में, तो ऑफिशियल अपडेट को आने में अभी थोड़ा टाइम है, दिसंबर मंथ के एंडिंग के अप्रोक्स ये जो अपडेट है ना वो यहाँ पर रोल आउट किया जाएगा। तो दोनों चीज मैंने आपके साथ में शेयर कर दी है। बाकी हम लोग बात करें कौन कौन से नए फीचर है ना वो यहाँ पर इस अपडेट के अंदर ऐड किए जाएंगे। सो आपको यहाँ पर दो टाइप के कंट्रोल सेंटर है वो चूज करने का ऑप्शन मिलेगा। तो एक तो आपको ये वाला कंट्रोल सेंटर मिलेगा जो कि कुछ ऐसा दिखाई देगा। बाकी आप लोग देख सकते हो लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के अंदर इस बार काफी बड़े चेंजेस हैं वो Realme की तरफ से किए गए हैं। आपको ओपनिंग और क्लोजिंग एनिमेशन है वो कुछ ऐसी मिलती है जब आप लोग ऑलवेज ऑन डिस्प्ले से लॉक स्क्रीन, लॉक स्क्रीन से होम स्क्रीन के बीच में आप पर ट्रांसफर होते हैं। तो ये एक सबसे बड़ा चेंज लॉक है वो होने वाला है। अब जो सेकंड चीज है ना वो आपको मिलेगी चार्जिंग एनिमेशन, जो कि कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखाई देगी। और जो थर्ड चेंज है वो होगा लाइव अलर्ट्स, जो कि डायनेमिक आइलैंड टाइप का फीचर है वो यहाँ पर होगा। इसकी मदद से आप लोग काफी सारे एप्लीकेशन है उसको ऊपर से यहाँ पर एक्सेस कर पाओगे और लेफ्ट और राइट में स्वाइप करोगे ना तो दूसरी एप्लीकेशन है उसमें भी यहाँ पर स्विच हो पाओगे। और भी काफी सारे गाइस फीचर आने वाले हैं जिसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो है ना वो बना दी है। सो परसों की डेट के अंदर हमने वीडियो शेयर करी है, तो आप लोग हमारी इस कंप्लीट वीडियो को वॉच कर लेना सभी नए फीचर्स को जानने के लिए। और वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अपडेट जैसे आएगा इंफॉर्मेशन आपको यहीं पे मिल जाएगी, तो सब्सक्राइब कर लेना। और रियलमी का TELEGRAM चैनल है उसको भी आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।